माननीय प्रधानमंत्री जी के मूल मंत्र घर पे रहो, स्वस्थ रहो, सुरक्षित रहो और जिम्मेदार बनिए और जिम्मेदार बनाइए से शुरू कर रहा हूं। राज्य के तमाम विस्तारों को संक्रमण के आधार पर रेड, ऑरेंज और ग्रीन जोन में विभाजित किया गया है। इनमें से रेड जोन में संक्रमण सबसे अधिक होने के कारण यहाँ ज़्यादा सावधानी रखनी ज़रूरी है। रेड जोन के संक्रमण अन्य विस्तारों में फैलने से रोकने के लिए पुलिस द्वारा पर्याप्त प्रयास किए जा रहे हैं। रेड जोन को कॉर्डन करके लॉकडाउन का सख्त अमल कराने की भी सूचना दी गई है। जिन विस्तारों में ऑरेंज जोन का समावेश होता है, ऐसे विस्तार रेड जोन में तब्दील ना हो, इसलिए उचित सावधानी वहां भी रखना अनिवार्य है। इस जगह भी लॉकडाउन का सख्त पालन करने की सभी प्रयत्न किए जा रहे हैं। ऐसे विस्तारों में लोग अनावश्यक बाहर ना निकले और सब्जी मार्केट, ग्रोसरी स्टोर जैसे स्थलों पर पुलिस पेट्रोलिंग रखने की सूचना भी दी गई है। रेड जोन और ऑरेंज जोन में पूरी सख्ती रखी जा रही है, लेकिन ग्रीन जोन विस्तारों में भी संक्रमित व्यक्ति बाहर से न आए, उस हेतु पूरी सावधानी रखनी ज़रूरी है। इसलिए ग्रीन जोन विस्तारों में भी नियमित पुलिस चेकिंग चालू रहेगी। जिस तरह गांव में ग्रामजनों द्वारा लॉकडाउन का सख्त पालन हो रहा है, वैसे ही ग्रीन जोन विस्तार में लोगों को ग्रीन जोन बनाए रखने के लिए इन विस्तार में बाहर से कोई गैरकानूनी रीते मेडिकल जांच के बिना अनधिकृत प्रवेश ना करे, ये सावधानी रखने की ज़रूरत है। राज्य में कुछ स्थानों से किसी भी प्रकार के पास या परमिट के बिना अंतरराज्य प्रवास करते हुए लोग पाए गए हैं, इसलिए सब अपील है कि गैरकानूनी प्रवास ना करें। एक स्थान से दूसरे स्थान जाना हो तो केंद्र सरकार द्वारा बताए गए प्रक्रिया के अनुसार पास या परमिट लेके ही प्रवास करें। लॉकडाउन के पहले जो लोग धार्मिक यात्रा या घूमने के लिए या अभ्यास हेतु इत्यादि गांव से दूर कोई दूसरी जगह गए थे, उनको वापस आने के लिए केंद्र सरकार द्वारा दी गई जरूरी गाइडलाइन के पालन करते हुए पास लेने की ज़रूरत है और उनकी यातायात की ज़रूरियात भी स्टेट्स के संकलन के साथ किया जाएगा।
इसी तरह किसी राज्य से काम करने वाले मजदूरों को अपने परिवार से मिलने गांव जाना चाहते हों तो ऐसे लोगों को भी केंद्र सरकार का जरूरी गाइडलाइन पालन करना चाहिए। स्थानिक प्रशासन से जरूरी पास परमिट लेकर ही अंतर्राज्य प्रवास होना चाहिए। बस से गुजरात में बसे अन्य राज्य के श्रमिक जो अपना वतन जाना चाहते हैं उनके लिए भी तबक्कावार योग्य व्यवस्था की आयोजन हो रही है। इस हेतु संबंधित राज्य के साथ संकलन के लिए सरकार श्री द्वारा नोडल अधिकारियों की भी नियुक्ति हुई है। अधिकारियों द्वारा संबंधित राज्य के साथ मिलके लोगों के प्रवास के लिए व्यवस्था भी की जाएगी। पहले चरण में जिन जो लोग शेल्टर होम में थे ऐसे लोगों को भेजने की व्यवस्था हो रही है। बाद में उचित चरणों में अन्य लोगों के लिए भी व्यवस्था की जाएगी। इसके हेतु इस हेतु केंद्र सरकार द्वारा खास ट्रेन चलाने की भी व्यवस्था हुई है। अहमदाबाद से उत्तर प्रदेश जाने वाली दो ट्रेन और सूरत से ओडिशा जाने वाली एक ट्रेन भी थोड़े समय में रवाना होने की तैयारी की जा रही है। ऐसे प्रवास के पहले सभी लोगों की मेडिकल जांच भी की जाएगी और जिन लोगों में कोरोना संक्रमण के लक्षण दिखाई देंगे उनको इलाज के लिए भेजा जाएगा। राज्य के सभी आंतर जिला और आंतर राज्य सरहदों की सभी चेक पोस्ट कार्यरत हैं और केंद्र सरकार द्वारा दी गई गाइडलाइन के अनुसार पास के साथ ही आप प्रवास कर सकते हैं। बिना पास के प्रवासियों पे कानूनी कार्रवाई की जाएगी। इसलिए सभी लोगों से अपील है कि गैर कानूनी यातायात न करें। तबलीग जमात द्वारा लॉकडाउन भंग का एक और किस्सा सामने आया है। वलसाड जिले में अठारह फरवरी को तीन लोग जमात में कर्नाटका गए थे और वहां से मालवाहक वाहन में वापस आते हुए पकड़े गए, जिनके उनके खिलाफ भिलाड पुलिस स्टेशन में गुना दर्ज किया गया है और इसके साथ शूरा जमात के गुजरात में कुल बाईस गुना अभी तक दर्ज हुए हैं। कल डिटेन किए गए वाहनों में से राज्य में कुल सात हज़ार नौ सौ चौबीस वाहन मुक्त किए गए हैं। अब तक कुल एक लाख छप्पन हज़ार नौ सौ बयालीस वाहन मुक्त हुए हैं। सोसाइटी में लगे सी सी टी वी भी चेक किए जा रहे हैं। राज्य में कल ऐसे छब्बीस गुना दाखिल हुए हैं और सत्ताईस लोगों को पकड़ा गया है।
अब तक ऐसे चार सौ साठ गुना में सात सौ बाईस लोगों को हिरासत में लिया गया है। जब तक लॉकडाउन अमल में है तब तक पुलिस के द्वारा निरंतर ड्रोन, सी सी टी वी और ए एन पी आर के माध्यम से नज़र रखी जा रही है। जहां लॉकडाउन के उल्लंघन की घटना ध्यान पे आएगी वहां कानूनी कार्रवाई की जाएगी। राज्य में कल ड्रोन की मदद से कुल दो सौ पंचानवे गुना दाखिल किए गए हैं। अब तक कुल ऐसे दस हज़ार छः सौ छियासी गुना दर्ज हुए हैं और ऐसे गुना में कुल बीस हज़ार चार सौ छियालीस लोगों को हिरासत में लिया गया है। सी सी टी वी फुटेज के आधार पर कल कुल एक सौ उन्नीस गुना दर्ज करके एक सौ सैंतीस लोगों को हिरासत में लिया गया है। अब तक कुल ऐसे दो हज़ार दो सौ अड़तीस गुना पूरे राज्य में दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे गुना में कुल तीन हज़ार तीन सौ लोगों को भी हिरासत में लिया गया है। सोशल मीडिया मॉनिटरिंग के आधार पर गलत खबर या अफवाह के तेईस गुना दर्ज किए गए हैं। अब तक ऐसे छह सौ आठ गुना में कुल एक हज़ार दो सौ बयासी लोगों की अटकायत भी हुई है। कल सोशल मीडिया द्वारा अफवाह फैलाने पर पुलिस के द्वारा उन्नीस अकाउंट बंद किए गए हैं। अभी तक कुल पाँच सौ बावन अकाउंट पुलिस के द्वारा बंद किए जा चुके हैं। कल A N P R analysis के द्वारा बासठ गुना और आज तक कुल आठ सौ बानवे गुना दर्ज हुए हैं। कल वीडियोग्राफर के द्वारा की गई शूटिंग के आधार पर कुल दो सौ सोलह गुना और आज तक ऐसे कुल एक हज़ार नौ सौ दो गुना दाखिल हुए हैं। प्रहरी जैसे वाहन पर लगे कैमरा की मदद से कुल इक्यासी गुना और आज तक कुल ऐसे छह सौ छत्तीस गुना दर्ज किए गए हैं।